Hello everyone, welcome back to Gifted Guru. Today we have the most important topic that is human eye. हमारे पास पांच सेंस ऑर्गन हैं। एक तो नोज है, ear, eye, tongue and skin है। ये पांच सेंस ऑर्गन में से हम लोग इस टॉपिक में बात करेंगे आँख के बारे में, ठीक है ना। आँख इतना छोटा है, ये हमको देखने में मदद करता है। ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड ऑर्गन है, ठीक है ना। तो इसके बारे में थोड़ा हल्का फुल्का हम लोग चर्चा कर लेंगे अभी। तो चलिए हम अपना टॉपिक को शुरू करते हैं। देखो, दुनिया में आपको ऐसे टाइप का आँखों वाले भी मिल जाएंगे, ऐसे टाइप का आँखों वाले भी मिल जाएंगे, और इस टाइप का आँखों वाले भी आपको देखने को मिल जाएंगे। देखो, इस टाइप का भी आँखों वाले आपको मिल जाएंगे। तो भाई अभी देखो कितना क्रिटिकल आंखें सब है ना। तो बात ऐसा है कि ये जो आँख है, ये आँख इतना अलग-अलग क्यों दिख रहा है, इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेंगे। जितना भी चित्र मैं अभी आप लोग को दिखाया हूँ उसमें बस एक चीज़ चेंजिंग हो रहा था, वो है आँख का कलर। एक्चुअली ये आँख का कलर क्यों चेंज होता है मैं आपको बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले आपको समझा दूं कि ये पार्ट सब का नाम क्या है। देखो, ये जो हेयर दिख रहे हो ना, ये हेयर को कहते हैं आईलैश, ठीक है ना, आई लैश कहते हैं। और ये जो पार्ट आप लोग देख रहे हो ब्लू कलर का, ठीक है ना, ये जो ब्लू कलर का जो पार्ट दिख रहे हो इसको कहते हैं आइरिस। आइरिस अभी पूरा एकदम ध्यान से दिखते रहिए, क्योंकि अभी ये कॉम्प्लिकेटेड ऑर्गन को बॉडी से बाहर निकल के हम लोग एग्जामिन करने वाले हैं, ठीक है ना। तो ये जो कलर पार्ट है इसको कहते हैं आइरिस, और यहाँ पे जो ब्लैकिश पार्ट है ना, ये ब्लैकिश पार्ट को कहते हैं हमारा प्यूपिल। क्या कहते हैं? प्यूपिल कहते हैं। यहाँ पे मैं अलग कर दिया हूँ, इतना ही पर्सन को बाहर निकाल के लेकर आ गया हूँ, ठीक है ना। ये जो वाइट पार्ट है ये वही वाइट पार्ट है जिसको हम कहते हैं वाइट ऑफ द आई कहते हैं, या फिर इसको स्क्लेरा भी कहते हैं, ठीक है ना। स्क्लेरा, इनका, इनका नाम क्या है? स्क्लेरा है। इसको वाइट ऑफ द आई भी कहते हैं। और उसके बाद ये जो ब्लू कलर का जो दिख रहे हो इसको हम क्या कहते हैं, इसको देख लीजिए, ये है आइरिस। बार बार मैं कह रहा हूँ, हर एक एंगल का एक एक फिगर में दिखा दिखा के जा रहा हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पे आइरिस है, और ये जो है, जो ब्लैक स्पॉट दिख रहे हैं, ये ब्लैक स्पॉट एक्चुअली इधर का ब्लैक स्पॉट को देख लीजिए, है ना। तो इसको कहते हैं प्यूपिल।
इसका हर एक का काम और फंक्शन और ये किससे बने हैं एकदम बढ़िया से मैं अभी समझा दूंगा। वीडियो को एकदम लास्ट तक बढ़िया से देखो, ठीक है ना। तो ये रहा आई का एक सिंपल, अ, एक्सप्लेनेशन, सिंपल डायग्राम। तो चलिए अभी आँख के बारे में और थोड़ा सा ज़्यादा जानकारी हासिल कर लेंगे। लेकिन एक क्वेश्चन है कि ये जो आँख का कलर क्यों चेंज हो रहा है, है ना, आँख का कलर क्यों चेंज हो रहा है? हमारे आँख का कलर ब्लैक है, किसी का ब्लू है, तो ऐसे ही ना जाने क्या-क्या कलर के ये आँख वाले मिलेंगे, है ना। ये वेराइटी कलर आंखों वालों का जो राज क्या है, इसके आंख में ऐसा क्या है जिसके वजह से इनका आंखों का कलर चेंज होता है। तो आप लोग को कह दूं कि आंख में एक प्रकार का पिगमेंट होता है, वो पिगमेंट का नाम क्या है कि मेलानिन, मेलानिन, ठीक है ना। ये मेलानिन का मात्रा जितना ज़्यादा होता जाएगा उतना ही क्या होता जाएगा, ब्लैक होता जाएगा, डार्क होता जाएगा। जितना घटता जाएगा उतना ही ये डिफरेंट कलर होता जाएगा, ठीक है ना। और ये कलर को चेंज करने के लिए सिर्फ ये मेलानिन का ही रोल नहीं है, मेलानिन के साथ और एक चीज़ है जिसका नाम है जीन। तो ये जीन और मेलानिन दोनों मिलकर किसी का आंख का कलर बदल दे सकते हैं, ठीक है ना। तो दुनिया में कितनी प्रकार के ऐसे आइरिस वाले होते हैं, और ख़ास करके आप लोग जान लीजिए कि यहाँ पे सिर्फ आइरिस का ही कलर चेंज होता है और किसी का कलर चेंज नहीं होगा, ठीक है ना। अगर किसी का आंख अगर नीला है तो इसका मतलब उसका आइरिस नीला है, उसका आइरिस नीला है। अगर किसी का अगर ग्रीन है तो उसका आइरिस ग्रीन है, बाकी सब पार्ट तो ऐसे ही रहेगा, है ना। तो हमारे जो दुनिया में ऐसे ना जाने कितने प्रकार का कलर्स हैं, तो चलिए दिखाते हैं। यहाँ देख रहे हो कि हमारे दुनिया में इतने सारे कलर्स के आइरिस वाले हैं, है ना। तो यहाँ पे लाइट ब्लू से स्टार्ट करके ग्रे तक और ग्रे से लेकर हमारे ये ब्लाइंड कलर तक इतने प्रकार के कलर के आइरिस वाले मौजूद है दुनिया में, है ना। तो किसी का भी किसी भी कलर हो सकता है। तो कहा जाता है हमारे जो आंसेस्टर्स थे, हमारे जो पूर्वज थे, तो उनका आइरिस का कलर हमेशा ब्राउन रहता था, ठीक है ना। हर एक का कलर ब्राउन था, लेकिन जेनेटिक म्यूटेशन के कारण और क्लाइमेटिक कंडीशन के अल्टरेशन के कारण, यानी कि चेंजिंग के कारण, तो ये क्या हो गया, आइरिस का कलर, अ, हर एक जियोग्राफिकल लोकेशन के अनुसार ये बदलता गया है, है ना। जब अमेरिका इंग्लैंड की बात करें तो उन लोग का आइरिस का कलर ज़्यादा ब्राउन रहता है, लेकिन हमारे तरफ जो आएंगे तो ये ब्लैक से हर एक प्रकार का कलर मिल जाएंगे, और अफ्रीका की तरफ जाएंगे तो उनका आइरिस कलर एकदम ब्लैक दिखने को मिलेगा, ठीक है ना। ये सब किसका, किसके वजह से हुआ है, ये हमारे आँख में मौजूद एक प्रकार का पिगमेंट नाम है मेलानिन और जेनेटिक म्यूटेशन के कारण हुआ है, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या है, हमारे आंसेस्टर आंसेस्टर जो थे, हमारे जो पूर्वज थे, उनका सिर्फ ब्राउन कलर का आइरिस ही रहा करता था, ठीक है ना। तो चलिए अभी आँख को अपना शरीर से बाहर निकाल कर दिखते हैं कि ये आँख दिखता कैसे है। जब शरीर से बाहर ये आँख को निकाल दिया जाएगा तो ये आँख आप लोग को इस तरह दिखेगा, एक बॉल की तरह दिखेगा, ठीक है ना। ये आई है लेकिन ये बॉल की तरह दिख रहा है, इसको हम कहते हैं आई बॉल कहते हैं, ठीक है ना। ये आई बॉल के पीछे और एक चीज़ें हैं लेकिन इसको हम यहाँ पे नहीं दिखा पाए। तो यहाँ पे एक नर्व है, ठीक है ना, ऑप्टिक नर्व कहते हैं। यहाँ से ऑप्टिक नर्व गुजरा हुआ है, इसको ऑप्टिक नर्व कहते हैं, जो आगे आने वाले चित्र में हम लोग समझ जाएंगे। तो यहाँ पे देखो ये क्या है, आ, कुल मिला के ये पूरा फिगर आपका क्या है, आई बॉल है। और ये जो पर्सन आप वाइट कलर का देख रहे हो, तो ये वाइट कलर का, तो इसको कहते हैं हम लोग स्क्लेरा, ठीक है ना, सॉरी स्क्लेरा, ठीक है ना। बार बार मैं ये कह रहा हूँ क्योंकि हर एक एंगल में हर एक इमेज को काट वाट के आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है ना, बाद में जैसे कि दिक्कत नहीं होगा समझने में। तो ये स्क्लेरा है। और यहाँ पे जो कलर पार्ट इतना देख रहे हो, इसको हम क्या कहते हैं, फिर से बोलो, आइरिस कहते हैं। और ये जो बीच में जो ब्लैक कलर का था उसको हम क्या कहते हैं, प्यूपिल कहते हैं। तो अभी क्या करें कि इसको थोड़ा सा काट के देखेंगे, इतना पर्सन को हम अभी काट के अंदर क्या है थोड़ा सा देखेंगे, ठीक है ना। ओके, जब ये पर्सन को हम इतना काट दिए, काटने के बाद ऐसे दिखने को मिलेगा, ठीक है ना। देखो जब काट दिया हूँ तो ऐसे दिखने को मिल रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे हर एक पार्ट को हम लोग अभी जान जाएंगे, अंदर क्या क्या है दिखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ये जो ऊपर वाला जो पर्सन है इसको हम क्या कहते हैं, ऊपर वाला जो पर्सन यहाँ जो वाइट कलर का जो दिख रहा है, ये वाइट कलर जो दिख रहा है ना, ये वाइट कलर को हम कहते हैं स्क्लेरा। और इधर जब आ जाएंगे, ये जो चीज़ आप देख रहे हो ना यहाँ पे, ये है आपका लेंस और ये है सिलियरी मसल, ठीक है ना, सिलियरी मसल है, ये लेंस है। और उसके बाद यहाँ पे जो चीज़ देख रहे हो यही आपका क्या है, प्यूपिल है, ये प्यूपिल है। उसके बाद ये जो चारों तरफ जो नीला कलर का जो देख रहे हो ना, इसको कहते हैं हमारे आइरिस। धीरे धीरे कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है ये डायग्राम, है ना। उसके बाद देखो ये जो आइरिस लेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए एक छोटा सा लेयर यहाँ पे लगा हुआ है, एक छोटा सा पतला सा लेयर शीशे की तरह वो लगा हुआ है, ठीक है ना। इस लेयर को कहते हैं हमारा कॉर्निया, कॉर्निया, ठीक है ना। उसके बाद ये जो देख रहे हो अंदर की ओर, है ना, एक बॉल शेप्ड था और ये बॉल शेप्ड जो है अंदर कुछ भरा हुआ है, कुछ लिक्विड यहाँ पे भरा हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पे कुछ लिक्विड भरा हुआ है, वो लिक्विड को हम कहते हैं विट्रियस ह्यूमर। आने वाले पिक्चर में हम लोग समझ जाएंगे, ठीक है ना। आगे जो आने वाला पिक्चर है उसको हम दिखाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे रेटिना लगा हुआ होता है, यहाँ पे रेटिना लगा हुआ होता है, ठीक है ना। और ये ब्लाइंड स्पॉट होता है, और ये जो है ऑप्टिक नर्व होता है, ठीक है ना। और ये जो मसल्स देख रहे हो, ये मसल्स एक्चुअली हमारा आई बॉल का मूवमेंट में मदद करते हैं। जो हम लोग आँख को इधर उधर करके देखते हैं ना, तो वो मूवमेंट जो होता है, ये मूवमेंट किसके वजह से होता है, ये मसल के वजह से होता है, ठीक है ना। इसके बारे में ज़्यादा जानकारी अभी नहीं चाहिए आप लोगों को, तो आगे चलते हैं। तो चलिए डिटेल में जानने के लिए मैं एक डायग्राम आपके सामने थ्री डी डायग्राम रख दिया हूँ और आप लोग को एकदम बढ़िया से समझ में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे लेवलिंग भी हुआ है, ठीक है ना। तो एक एक करके मैं समझा भी देता हूँ। अभी यहाँ पे जो चीज़ ऊपर दिख रहे हो ना, वाइट वाला, ये वाइट वाला वो कहते हैं स्क्लेरा। यहाँ पे लिखा है स्क्लेरा, जो कि मैं धीरे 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 समझाते समझाते यहाँ थ्री डी डायग्राम में ला कर रखा हूँ, इसलिए कि आपको समझ में जल्दी आ जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे स्क्लेरा कहते हैं इसको, और दूसरा तरीके से भी आप कह सकते हैं वाइट ऑफ द आई। बार बार यही मैं कह रहा हूँ क्योंकि अभी असली काम इसका दिखना है, ठीक है ना। तो उसके बाद इसके बारे में छोड़ो, ये तुम लोग का सिलेबस से बाहर है। ये क्या है, रेटिना है। रेटिना क्या है, पूरा ये अंदर की ओर से एक छोटा सा फिल्म लगा हुआ आता है, छोटा सा स्क्रीन लगा हुआ आता है, लेयर है, ठीक है ना, जहाँ पे इमेज फॉर्म होता है उसको कहते हैं रेटिना, ठीक है ना। यहाँ से लेकर यहाँ तक जो आप लोग पीला कलर का लाइन लेयर देख रहे हो ना, तो ये पीला कलर का लेयर का ही हम लोग क्या कहते हैं, रेटिना कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे जब आ जाएंगे, आइरिस किसको कहते हैं, ये जो नीला कलर का कलरफुल है ना, कलरफुल लेयर को, कलरफुल पार्ट्स को हम क्या कहते हैं, आइरिस कहते हैं। उसके बाद थोड़ा सा आगे चल जाएंगे, ये कॉर्निया। कॉर्निया क्या है, ये आइरिस और ये जो है हमारे लेंस को, आइरिस और लेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए एक लेयर है। यहाँ पे एक लेयर यहाँ पे दिख पा रहे हैं, ये लेयर तो शीशे की तरह ट्रांसपेरेंट लेयर है, है ना। तो ये लेयर को कहते हैं हमारा कॉर्निया, ठीक है ना। और बीच में ये इतना एकदम छोटा सा होल रहता है, जिस होल के थ्रू से लाइट ऐसे एंट्री करेगा और यहाँ पे जाकर पड़ेगा और यहाँ स्क्रीन में इमेज क्रिएट करेगा। तो ये होल जो है, ये होल का नाम है प्यूपिल।
तो देखो यहाँ पे क्या है, ये ये आयरिस है, यहाँ पे आयरिस है और यहाँ पे क्या है, कॉर्निया है, कॉर्निया लेयर है। ये कॉर्निया लेयर क्या कर रहा है, ये दोनों को प्रोटेक्ट कर रहा है। लेकिन एक बात समझ लो कि ये जो कॉर्निया है, ये कॉर्निया और इधर ये प्यूपिल और आयरिस के बीच में जो कुछ स्पेस है, उस स्पेस में कुछ लिक्विड भरा हुआ होता है, ठीक है ना। तो वो लिक्विड, वो लिक्विड का नाम है एक्वियस ह्यूमर, ठीक है ना। वो लिक्विड का नाम क्या है, एक्वियस ह्यूमर। पहले इंट्रोडक्शन में कराता रहा हूँ, उसके बाद फंक्शन में बताता हूँ, ठीक है ना। और उसके बाद ये तो लेंस है, आपको पता चल गया, ठीक है ना, ये लेंस है। उसके बाद यहाँ पे देखो सिलियरी मसल्स, ये क्या है, सिलियरी मसल्स, जिसका काम है लेंस को पकड़ के रखेंगे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे जो चीज़ दिख रही हो ना, ये खाली जगह नहीं है, इसमें कुछ ट्रांसपेरेंट लिक्विड भरा हुआ है। वो ट्रांसपेरेंट लिक्विड को कहते हैं विट्रियस ह्यूमर कहते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे ब्लड सप्लाई के लिए, न्यूट्रिशन सप्लाई के लिए कुछ वेसल्स भी लगे हुए होते हैं, जिसको कहते हैं ब्लड वेसल्स, ठीक है ना। और यहाँ पे जो भी इमेज फॉर्म होगा, वो इमेज को सीधा इंटरप्रेट करने के लिए यहाँ से कुछ, अ, नर्व गया है, जिसको हम ऑप्टिक नर्व कहते हैं। वो नर्व किधर गया है, सीधा ब्रेन तक गया है, ठीक है ना, सीधा ब्रेन तक गया है। ब्रेन, ब्रेन में जब जाएगा तो ब्रेन क्या करेगा, उसको समझेगा कि वो चित्र एक्चुअली कैसे टाइप का है, ठीक है ना। तो ये यहाँ से मैसेज लेकर ब्रेन तक पहुंचाता है, ठीक है ना, ऑप्टिक नर्व। उसके बाद ब्लाइंड स्पॉट क्या है, ये एक ऐसे जगह है जहाँ पे इमेज फॉर्म नहीं करेगा, ठीक है ना। तो बस ये रहा तुम्हारा क्या, ये इंट्रोडक्शन। तो आइए हम समझाते हैं कौन किससे बना है और किसका क्या काम है। बड़े ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि अभी से असली काम, असली जानने वाला टॉपिक शुरू हुआ है, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं नेक्स्ट टॉपिक। सबसे पहले शुरू करते हैं स्क्लेरा से, ये वाइट वाला पार्ट से शुरू करते हैं, ठीक है ना। एक्चुअली ये वाइट वाला पार्ट एक प्रकार का प्रोटेक्टिव लेयर है। ये क्या करता है, अंदर जितने भी अर्गान हैं, जितना भी पार्ट्स हैं, वो उसको क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। जैसे हमारा बॉडी का सारे इंटरनल ऑर्गन को हमारा स्केलेटल सिस्टम क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, ऐसे ही ये स्केलेटल सिस्टम की तरह है, नाम है स्क्लेरा। और ये अंदर के सारे चीज़ को क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। और देखा जाए तो ये किससे बना है, एक्चुअली ये जो स्क्लेरा है ना, ये कुछ कलेजिन से बना है, ठीक है ना, कलेजिन, कलेजिन से बना है और कुछ फाइबर से बना हुआ होता है, कुछ फाइबर से बना हुआ होता है। ये फाइबर मतलब ये कॉटन जूट ऐसे टाइप का नहीं है, ये बॉडी में एक प्रकार का फाइबर होता है जो कि बाद में जानोगे। अभी कोलाजन फलाजन ये सब चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे तो मैटर बहुत लंबा हो जाएगा। बस इतना जानो कि ये जो हमारा स्क्लेरा है, वो वाइट वाला पार्ट है, वो कोलेजन और फाइबर से बना हुआ होता है, ठीक है ना। और ये आंखों को एक डेफिनाइट शेप देता है, ये आंखों को एक डेफिनाइट शेप देता है, ठीक है ना। और इसको आवास्कुलर भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? अवास्कुलर, अवास्कुलर, ठीक है ना, अवास्कुलर कहते हैं। अवास्कुलर का मतलब ये हुआ कि इसमें कोई भी ब्लड वेसल नहीं होता है, कोई भी ब्लड वेसल नहीं होता है, ठीक है ना। तो इसलिए इसको अवास्कुलर कहते हैं। उसके बाद हम लोग आएंगे आयरिस की ओर, ठीक है ना। ये आयरिस का क्या काम होता है? आयरिस एक्चुअली ना कलर तो देता है, it gives colour to the eye, लेकिन इसका और एक भी काम है। वो काम क्या है? वो ये प्यूपिल को कंट्रोल करता है, ठीक है ना। ये जो आयरिस है ये प्यूपिल को कंट्रोल करता है। कैसे कंट्रोल करता है? ये अगर सिकुड़ जाएगा तो कम, ये क्या है, प्यूपिल भी सिकुड़ जाएगा, प्यूपिल छोटा जाएगा, तो उसमें क्या होगा, लाइट कम पास करेगा। अगर ये अगर बाहर एक्सपांड कर जाएगा तो प्यूपिल क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, तो ज़्यादा लाइट पास करेगा। तो इसका दूसरा काम क्या हुआ? सबसे पहला काम है कि ये आँख को कलर देगा, ठीक है ना, it gives colour to the eye. And second one क्या होगा, ये प्यूपिल का साइज को छोटा बड़ा करता है। कौन? आयरिस, ठीक है ना। और उसके बाद क्या होगा, तीसरा पॉइंट ये है कि ये कितना अमाउंट का लाइट अंदर जाना है उसको ये क्या करता है, मैनेज करता है, ठीक है ना। अगर ज़्यादा लाइट अगर जाना चाहिए तो ये फटाफट क्या होगा, एक्सपांड हो जाएगा, एक्सपांड हो जाएगा, दोनों तरफ एक्सपांड हो जाएगा, और उसके बाद ज़्यादा लाइट एंट्री करेगा। और ज़्यादा लाइट अगर इधर है और इधर कम लाइट भेजना है तो ये सिकुड़ जाएगा और कम लाइट पास करेगा। यानी कितना अमाउंट का लाइट अंदर भेजना है वो कौन डिसाइड करता है, आयरिस डिसाइड करता है, ठीक है ना। उसके बाद हमारा है यहाँ पे प्यूपिल। प्यूपिल एक छोटा सा हॉल है, अगर ये नहीं रहता तो इन इधर से लाइट एंट्री नहीं कर पाता, है ना। बस इसका काम इतना ही है। उसके बाद देखो हमारे ये जो कॉर्निया का, ठीक है ना, ये कॉर्निया का क्या काम है, ये सबको क्या करेगा, आयरिस को और हमारे लेंस को प्रोटेक्ट करेगा, ठीक है ना। कौन प्रोटेक्ट करेगा? कॉर्निया प्रोटेक्ट करेगा। ये जो हमारे लेंस है, ये जो लेंस है और ये जो आयरिस है, ये दोनों को प्रोटेक्ट करेगा कौन? कॉर्निया, ठीक है ना। और कहा जाता है कॉर्निया कुछ प्रोटीन से बना हुआ आता है, ठीक है ना। ये जो कॉर्निया है, ये जो लेयर दिख रहे हो ना, ये जो लेयर, ये लेयर कुछ प्रोटीन और कुछ सेल से बना हुआ होता है, ठीक है ना। और ये आयरिस और लेंस को कवर किया होता है, ठीक है ना।
और दूसरा चीज़ ये है कि ये कॉर्निया और ये आयरिस के बीच में जो गैप है उसमें कुछ लिक्विड भरा हुआ है जिसको कहते हैं एक्वियस ह्यूमर। एक्वियस का मतलब होता है वाटरी, है ना। एक्वियस का मतलब क्या होता है? वाटरी होता है, ठीक है ना। यानी कि ये खास करके वाटर से ही बना है, है ना। तो वाटर और कुछ चीज़ों से बना हुआ है, है ना। यहाँ पे एक बात करूँ कि ये जो एक्वियस ह्यूमर है यहाँ पे बहुत बड़ा रोल निभाता है। क्या काम है इनका? एक्चुअली इसका काम है लेंस और कॉर्निया को। लेंस कौन है? ये लेंस है, लेंस और कॉर्निया। कॉर्निया कौन है? कॉर्निया ये है, ठीक है ना। तो ये दोनों को क्या करता है? न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। कौन? हमारा एक्वियस ह्यूमर। यानी कि यहाँ पे जो लिक्विड मौजूद है, जो जेल टाइप का लिक्विड यहाँ पे क्या है, प्रेजेंट है, तो वो क्या करता है, इसको और इसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। यानी कि जो न्यूट्रिएंट चाहिए उनको एक्टिव रहने के लिए। अगर न्यूट्रिएंट अगर नहीं मिलता तो ये हमारे क्या है, लेंस फटाफट सिकुड़ के ये ख़राब हो जाता और ये भी काम नहीं करता है ना, तो हम लोग अंधे हो जाते हैं। लेकिन ऐसे नहीं होता है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे कुछ चीज़ें मौजूद है, कुछ स्टोर हाउस मौजूद है जिसका नाम है ये एक्वियस ह्यूमर है। और ये क्या करता है, ये कॉर्निया को और लेंस को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। न्यूट्रिशन मतलब कौन सा चीज़ प्रोवाइड करता है? हम लोग को विटामिन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स ये सब चीज़ें नहीं है, ठीक है ना। वो सब चीज़ें हम लोग के लिए हैं। तो ये दोनों के लिए क्या न्यूट्रिशन चाहिए? एमिनो एसिड और ग्लूकोज चाहिए, ठीक है ना। एमिनो एसिड एंड ग्लूकोज, लिखने की ज़रूरत नहीं, आप लोग सुन लो। एमिनो एसिड एंड ग्लूकोज ये दोनों को चाहिए, ठीक है ना। और इसको कौन देता है? एक्वियस ह्यूमर देता है, ठीक है ना। उसके बाद चलते हैं लेंस का, लेंस की ओर, ठीक है ना। एक्चुअली ये जो लेंस है ना, नाम से आप लोग पता लगा रहे हो कि ये लेंस है तो रियली ये शीशे की तरह ही होगा, ट्रांसपेरेंट होगा। लेकिन एक बात है कि ये तो शीशे की तरह है लेकिन शीशा नहीं है, ठीक है ना। ये ग्लास से नहीं बना है, ये कुछ जेली लाइक सब्सटेंस से बना हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पे कुछ कलरफुल कर दिया, एक्चुअली ये वाइट रहता है, ठीक है ना, जैसे शीशा रहता है ऐसा। और ये जेल टाइप का कुछ चीज़ों से बना है, ठीक है ना। और इसका काम है कि यहाँ से जो भी लाइट आएगा उसको कन्वर्ज करके, ऐसे अगर लाइट आया उसको कन्वर्ज करके यहाँ पे क्या करेगा, इमेज क्रिएट करेगा, ठीक है ना। बस इसका यही काम है। और इसका शेप हमेशा चेंज होता रहता है। किसके वजह से होता रहता है? यहाँ पे जो सिलियरी मसल्स लगे हैं ना, ये सिलियरी मसल्स के वजह से ये लेंस का साइज हमेशा चेंज होता रहता है। कभी तो ऐसे टाइप का हो जाएगा, कभी ऐसे टाइप का मोटा हो जाएगा, ठीक है ना, और कभी-कभी ये एकदम पतला हो जाएगा, ठीक है ना।
और ये मोटा पतला करने के लिए कौन है यहाँ पे? सिलियरी मसल्स है। अगर सिलियरी मसल्स ये लेंस को पकड़ के खींचेंगे, दोनों तरफ स्ट्रेच करेंगे तो ये इस तरह हो जाएगा। अगर ये लोग रिलैक्स कर देंगे तो ये ऐसे मोटा हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसमें क्या होता है ना कि जब लेंस मोटा हो जाएगा तो ये क्या होता है, बहुत दूर वाला सामान भी, बहुत दूर में जो मौजूद है वो चीज़ भी हमारे आंखों में इमेज क्रिएट कर देगा, ये पूरा कन्वर्ज करता है, ठीक है ना। और ये जब ऐसे पूरा टाइट हो जाएगा तो उसी टाइम ये पूरा एकदम दूर में ये क्या करेगा, इमेज क्रिएट करेगा। इसके बारे में बाद में आप लोग पढ़ोगे, बस अभी human eye के बारे में थोड़ा उनके स्ट्रक्चर और उसका पार्ट्स के बारे में थोड़ा सा जानकारी ले लो, ठीक है ना। तो ये सिलियरी मसल्स का काम क्या है? It changes the shape of lens, ठीक है ना। ये लेंस का शेप को क्या करेंगे, चेंज करेंगे। उसके बाद ये जो एरिया दिख रहे हो, ये एरिया में कुछ लिक्विड भरा हुआ है, ठीक है ना, जिसको हम कहते हैं विट्रियस ह्यूमर। एक्चुअली विट्रियस का मतलब होता है ग्लास लाइक, यानी कि शीशे जैसा, ठीक है ना। यहाँ पे जो भी लिक्विड भरा हुआ है तो वो कलरलेस लिक्विड है, जो कि 99% वाटर से बना हुआ है। उसके बाद 1% और कौन से चीज़ से बना है, 99% वाटर से अगर ये बना है तो वन परसेंटेज, वन परसेंटेज चीज़ क्या क्या हो सकता है। वहाँ पे प्रोटीन है, उसके बाद सॉल्ट है, उसके बाद शुगर है, ठीक है ना। ये 1% है, ठीक है ना। तो 99% वाटर और 1% प्रोटीन, सॉल्ट एंड शुगर से ये लिक्विड बना हुआ है, ठीक है ना। इसका काम क्या है, ये जो विट्रियस ह्यूमर का काम क्या है, ये एक्चुअली एक प्रकार का प्रेशर एग्जर्ट करता है, ठीक है ना। It exerts one kind of pressure. तो वो प्रेशर से क्या होगा, सारे जितने भी ऑर्गन्स यहाँ पे मौजूद है, जितने भी पार्ट्स मौजूद है, सब लोग अपने अपने जगह पर एकदम फिक्स हुए होते हैं, ठीक है ना, हलचल हो नहीं पाते हैं। ये जो रेटिना है इधर उधर भागता नहीं है, इधर उधर हलचल नहीं होता है, डिस्टर्ब नहीं होता है। लेकिन ये जो विट्रियस ह्यूमर यहाँ पर मौजूद है, इसके प्रेशर से एक ही जगह में फिक्स होकर रहता है, ठीक है ना। उसके बाद हम लोग देखेंगे ब्लड वेसल की। ब्लड वेसल एक्चुअली जिस जिस पार्ट को, जितना भी यहाँ पे पार्ट्स है, कुछ पार्ट्स को न्यूट्रिशन की ज़रूरत होता है, ब्लड की ज़रूरत होता है, तो ये ब्लड वेसल से वो सब चीज़ें प्रोवाइड कर दिया जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे ब्लड वेसल मौजूद है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे देखो, ये जो रेटिना, ये रेटिना एक प्रकार का स्क्रीन है, यहाँ पे इमेज फॉर्म होता है। लेकिन रेटिना के थोड़ा इस तरफ आ जाओगे तो ये ब्लाइंड स्पॉट है, इस जगह को कहते हैं ब्लाइंड स्पॉट। इसका मतलब ये हुआ कि इधर से जब लाइट आएगा तो यहाँ से लेकर यहाँ तक कहीं पे भी क्या होगा, इमेज फॉर्म हो जाएगा, लेकिन इस जगह पर इमेज फॉर्म नहीं होगा। अगर लाइट अगर इधर से आके यहाँ पे पड़ रहा है तो क्या नहीं होगा, इमेज फॉर्म नहीं होगा, ठीक है ना। तो इमेज फॉर्म नहीं होगा मतलब क्या है कि हम उसको इंटरप्रेट नहीं कर पाएंगे, हमारे जो ऑप्टिक नर्व है उसको कैरी करके ब्रेन तक नहीं लेकर जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, ब्लाइंड स्पॉट कहेंगे। यहाँ पे जब लाइट आकर पड़ेगा और इमेज क्रिएट होगा तो वो इमेज को समझने के लिए और इंटरप्रेट करने के लिए कि वो कौन सा टाइप का इमेज है, कैसा कलर है, उसको डिसाइड करने के लिए यहाँ पे दो प्रकार का सेल्स मौजूद हैं, ठीक है ना। कहाँ पे, रेटिना में। रेटिना में दो प्रकार का सेल्स मौजूद हैं। एक तो कौन से, C O N E S, कौन से, और एक है rods, R O D S, rods, ठीक है ना। तो ये कौन सेल्स क्या करते हैं, ये कौन सेल्स क्या करते हैं, ये कौन सेल्स का काम है कि जो भी इमेज यहाँ पे फॉर्म हुआ वो इमेज कौन सा कलर का है और किस शेप का है, और वो इमेज के एकदम सारे डिटेल्स को कलेक्ट कौन करता है और कौन इंटरप्रेट करता है, वो इंटरप्रेट यानी कि ट्रांसलेशन करके समझता कौन है, ये कौन सा सेल, ठीक है ना, जो कि रेटिना में मौजूद रहते हैं। उसके बाद रोड सेल क्या है, ये जो रोड है एक प्रकार का सेल है जो रेटिना के पर्दे के पीछे रहता है या फिर साइड में रहता है। ये क्या करता है, हम लोग को नाइट विजन प्रोड्यूस करता है, ठीक है ना। यानी कि यहाँ पे कुछ चीज़ें रखा गया है और यहाँ पे बहुत कम लाइट है, तो यहाँ पे इमेज बहुत अच्छे से नहीं बनेगा, तो उसको इंटरप्रेट कौन करेगा, इंटरप्रेट ये हमारे रोड्स करेगा। ये नाइट विजन कैमरा की तरह है, ठीक है ना। तो ये दोनों मिलकर हम लोग को क्या करते हैं, दिखने का जो सेंसेशन होता है उसको एकदम क्लियरली इंटरप्रेट करते हैं, ठीक है ना। और ये सब चीज़ें यहाँ पे हो जाने के बाद, इमेज बन जाने के बाद और ये सेल्स उसको समझ जाने के बाद क्या होता है, ये एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट हो जाता है और ये ऑप्टिक नर्व के माध्यम से ये क्या होता है, ब्रेन तक चले जाता है। और ब्रेन उसको क्या करता है, समझता है कि वो चित्र, वो इमेज आपकी आंखों के सामने जो है वो इस तरह है या फिर इस तरह है या फिर इस तरह है, ठीक है ना। तो ये रहा तुम्हारा human eye का हर एक पार्ट, उसका कंपोनेंट्स, उसका फंक्शंस। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ। तब तक बाय।